Hi everyone, welcome back to my channel Tanushi and family. My name is Shivani. आज की जो वीडियो है वो है ladies special. जितनी भी मेरी फीमेल व्यूअर्स हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा एक इंफॉर्मेटिव वीडियो है, तो आप भी ज़रूर देखिए एंड तक। और अपनी जान पहचान वाली जितनी भी फीमेल्स हैं, चाहे आपकी family में हो चाहे आपकी फ्रेंड्स हों, उनके साथ ज़रूर प्लीज़ शेयर कीजिएगा ये वीडियो फॉर द अवेयरनेस। और अगर आपको पसंद आती है वीडियो तो प्लीज़ अप्रिशिएट करने के लिए एक लाइक का बटन ज़रूर दबा दिया करो, एक थम्सअप दे दिया करो और कमेंट सेक्शन में मुझे अपनी फीडबैक ज़रूर बताइएगा। और, और कोई आपकी क्वेरी हो या आप चाहते हो जिसमें मैं वीडियो बनाऊँ, वो भी मुझे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आज हम बात करने वाले हैं bra के ऊपर कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, क्यों हमें ये पहननी चाहिए, और अगर हम अपनी लाइफ में कभी डिसाइड करते हैं कि हमें bra की ज़रूरत नहीं है या हम आज bra नहीं पहनते हैं या कुछ दिन नहीं पहनते हैं, हम घर के अंदर हैं, हमें कोई देख नहीं रहा, जैसे अभी ये लॉकडाउन का टाइम चल रहा है, बहुत सारी फीमेल्स हो सकता है ये सोच रही हों कि हम बाहर नहीं जा रहे हैं, घर में ही हैं, अकेले हैं, या फिर जो लड़कियाँ हॉस्टल्स में रहती हैं या गर्ल्स पीजी में रहती हैं तो लड़कियों वाला ही माहौल होता है, तो वो डिसाइड करती हैं कि अरे ज़रूरत नहीं है bra की। या फिर जब हम टीन एज में होते हैं और हमारे जो ब्रेस्ट हैं वो डेवलप होना शुरू हो जाते हैं, लेकिन ऐसे टाइम पे जो हमारी मदर होती हैं वो अभी सोचती हैं कि इसको bra की ज़रूरत नहीं है और हमें गाइड नहीं करती हैं bra पहनने के लिए, और हम विदाउट वियरिंग bra हम बाहर जाते हैं और जो हमारे ब्रेस्ट की डेवलपमेंट है वो bra के बिना होती है। तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं कि टीन एज में bra आपको क्यों पहननी चाहिए, इसके साथ साथ आपकी अपनी पूरी लाइफ में टीन एज के बाद भी आपको bra क्यों पहननी चाहिए और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो आइए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो बहुत सारे रीज़न हैं जिसकी वजह से हमें गर्ल्स को bra ज़रूर पहननी चाहिए, और बहुत सारे रीज़न ऐसे भी होते हैं जब हम सोचते हैं कि bra को थोड़े टाइम के लिए you know break दे देना चाहिए। जैसे कि हम गर्ल्स जब पूरे दिन का काम अपना वगैरह करके थक जाते हैं तो शाम को हम सोचते हैं कि थोड़ी देर जब हम अकेले हैं, अपने रूम में हैं, या फिर जो गर्ल्स हॉस्टल में रहती हैं या पीजीज़ में रहती हैं, अकेले गर्ल्स का ही माहौल जो होता है, तो हम सोचते हैं कि यार थोड़ी देर इस bra से आराम मिल जाए। बिकॉज़ bra अगर आप बहुत ज़्यादा टाइट पहनते हो या गर्मियों में पहनते हो तो बहुत ही ईजीली आपको उस एरिया में पसीना आ जाता है, जिसकी वजह से ईचिंग, रेडनेस और रैशेज़ की प्रॉब्लम बहुत ईजीली उस एरिया में हो जाती है। तो ना चाहते हुए भी आपको शाम के टाइम या रात के टाइम ऐसा मन होता है कि थोड़ी देर के लिए इस bra को उतार के रखो और फ्री हो जाओ।
लेकिन इससे प्रॉब्लम क्या होने वाली है वो मैं जैसे कि आपको पहले ही बता दिया, बताने वाली हूँ। इसके साथ साथ आप टीन एज में अगर नहीं पहनते हैं राइट टाइम पे bra, या फिर एक टाइम बाद अगर आपकी एज हो गई है, अब आप सोचते हो कि मुझे bra की ज़रूरत नहीं है, तो क्या होने वाला है। पहला हम डिस्कस करते हैं हेल्थ वाइज या फिर मेडिकल रीजंस जो हैं वो क्या कहते हैं, मेडिकल साइंस क्या कहता है कि क्या होगा। पहली चीज़ तो ये है कि आपके जो ब्रेस्ट हैं वो सैग करने लगेंगे। ब्रेस्ट सैगिंग मीन्स कि आपके जो ब्रेस्ट हैं वो लटकने लगेंगे, लटकने, ढीले पड़ जाएंगे और you know बहुत ज़्यादा अजीब लगेगा वो देखने में। आपने देखा भी होगा जो रूरल एरियाज़ की जो ओल्ड वुमेंस हैं और जो गांव वाले थोड़े कस्बे के एरिया देखे होंगे, जो ओल्ड वुमेन आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा उनके ब्रेस्ट जो है वो आपको सैग मिलेंगे। और उनका एक ये बहुत बड़ा रीज़न होता है bra ना पहनना, सही साइज़ की bra ना पहनना, या फिर bra गिव अप कर देना, मतलब वो पहनती ही नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न होता है और ये आपके साथ भी हो सकता है अगर आपने bra नहीं पहनी तो। तो सैग, ब्रेस्ट सैगिंग की वजह से तो और भी बहुत सारे रीज़न हैं, जैसे कि अगर आपका बहुत ज़्यादा मोटापा है, वेट ज़्यादा है आपका, तो भी थोड़े बहुत ब्रेस्ट सैग होते ही हैं। इसके अलावा जब आप ब्रेस्ट फीडिंग कराते हो तो होते हैं। इसके अलावा जेनेटिक रीज़न भी हो सकता है। तो ये कुछ नेचुरल रीज़न है जिनकी वजह से थोड़ी बहुत ब्रेस्ट में सैगिंग होती ही है नेचुरली। बट इसके अलावा अगर आपने प्लस यहाँ पे अपनी bra भी you know छोड़ दी पहनना, तो और ज़्यादा तेज़ी से आपके जो ब्रेस्ट हैं वो सैग हो जाएंगे, लटक जाएंगे बिल्कुल, जिसकी वजह से आपको वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पेन भी हो सकता है। नेक्स्ट जो मेडिकल रीज़न है वो ये है कि आपके जो ब्रेस्ट है, जिनके स्पेशली हैवी ब्रेस्ट साइज़ होता है, उनको एक सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर वो ये bra का सपोर्ट उन्हें नहीं मिलेगा तो उनकी जो बैकबोन है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट हो सकता है, वहाँ आपको पेन हो सकता है, शोल्डर पेन आपको हो सकता है, आपको चेस्ट में पेन हो सकता है, ब्रेस्ट अराउंड में। इसके साथ साथ आपका जो पोस्चर है, आप कैसे चलते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, सोते हैं, आपका पूरा पोस्चर भी ख़राब हो सकता है। पेन के साथ साथ पोस्चर भी आपका ख़राब हो जाएगा, जो कि आगे फ्यूचर में आपको ओल्ड एज में आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत देने वाला है। तो ये तो हो गए कुछ मेडिकल रीज़न। इसके अलावा बात करते हैं आपके अपीयरेंस पे ये किस तरह का प्रभाव डालता है। पहली चीज़ तो यही है कि जब ब्रेस्ट सैग हो जाएंगे तो वो देखने में बहुत ज़्यादा विजिबल होगा, दूर से ही लोग आपको देख के आपके ब्रेस्ट सैगिंग दिखेगा, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। दूसरी चीज़, अगर आप अपनी यंग एज में अगर अब नहीं पहनते हो bra, टीन एज में नहीं पहनते हो, उस टाइम पे क्या है ना कि आप कोई भी एक्टिविटी फिज़िकल करोगे या दौड़ रहे हो, भाग रहे हो, स्कूल आप जा रहे हो, अपने कॉलेज जा रहे हो अगर आप, और टीनेज में हो, आपके ब्रेस्ट जो हैं वो डेवलप हो रहे हैं और आप bra नहीं पहनती हैं, ऐसे में बहुत ज़्यादा अनकम्फर्टेबल हो सकता है आपके लिए। और जब आप भागोगे, दौड़ोगे या कोई भी फिज़िकल एक्टिविटी करोगे तो बहुत ज़्यादा बाउंस करेंगे आपके ब्रेस्ट, जिसकी वजह से अगेन वहाँ पे पेन हो सकता है, अनकंफर्टेबल आपके लिए हो सकता है। और सबसे बड़ी चीज़ है आपके कॉन्फिडेंस पे यह बहुत बड़ा असर डालता है।
अगर एक लड़की कॉन्स्टेंटली कॉन्शियस रहेगी इस चीज़ के बारे में कि ओ सामने से कोई मुझे जो देख रहा है उसको मेरे ब्रेस्ट लटकते हुए दिख रहे हैं या मेरे निपल्स शो हो रहे हैं मेरी ड्रेस में से, बिकॉज़ एक जो bra है आपकी वो आपको एक सपोर्ट के साथ साथ एक कवरेज भी देती है वहाँ पे, जिससे कि अगर गर्ल्स में प्रॉब्लम होती है कि निपल्स जो हैं वो पॉइंटेड हो रहे हैं, दूर से ड्रेस में से दिख रहे हैं, तो bra एक सपोर्ट अगर आपको देगी तो शायद वो ना हो, तो उसके भी बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। गर्ल्स बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो जाती हैं इस चीज़ को लेके और कॉन्स्टेंटली ये सोचती हैं, अपने अपीयरेंस पे ध्यान देती हैं और कंफर्टेबली नहीं रह पाती हैं, और जो आप काम कर रहे होगे उस पर भी आप इजीली फ्री होके उस पर ध्यान नहीं दे पाओगे, तो इस तरह से भी ये काफ़ी ज़्यादा आपको इफ़ेक्ट डालता है। तो ये सारे रीज़न मैंने आपको बता दिए। इसके अलावा एक और रीज़न है कि टीनेज में अगर आप सही टाइम पे सही साइज़ की bra नहीं पहनोगे तो आपके ब्रेस्ट की डेवलपमेंट पे भी काफ़ी असर डाल सकता है। आपके हो सकता है कि दोनों ब्रेस्ट की जो ग्रोथ है वो अलग-अलग तरीके से हो, आपका जो एक साइड है वो ज़्यादा बड़ा हो, एक साइड छोटा हो, या फिर और भी अनप्रॉपर शेप हो सकती है उनकी, तो ये शेप में भी आपकी you know effect कर सकता है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप bra ज़रूर पहनें, सही साइज़ की bra पहनना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसके ऊपर भी मैंने सेपरेट वीडियो बनाई हुई है कि आप प्रॉपरली कैसे मेज़र कर सकते हो अपना सही साइज़। इस वीडियो के एंड में उसका लिंक दे दूँगी, आप उसे ज़रूर चेक कीजिएगा। और अभी के अभी इस वीडियो को देखने के तुरंत बाद आप एक इंच टेप लीजिए और अपना ब्रेस्ट साइज़ ज़रूर मेज़र कीजिए और चेक करिए कि आप सही साइज़ की bra पहन रही हैं या नहीं, बिकॉज़ बहुत सारी गर्ल्स हैं, सेवेंटी टू एटी परसेंट गर्ल्स हैं जो गलत साइज़ की bra पहनती हैं, जिसके अफेक्ट भी सेम यही हो सकते हैं। तो आपको सही साइज़ की bra पहनना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके साथ साथ अब एक क्वेश्चन ये आता है कि जब बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाए, जैसे गर्मियों के टाइम जैसे मैंने आपको कहा, या फिर रैशेज़ हो गए हैं, या रात को बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्टनेस हो रही है, तो क्या हम कभी कभार भी bra नहीं उतार सकते या रात के टाइम नहीं उतार सकते? तो उस टाइम पे क्या करना चाहिए? क्या रात को bra पहन के सोना चाहिए या उतार के सोना चाहिए? ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो हमारे मन में आते हैं, जो कि मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगी इस वीडियो के सेकेंड पार्ट में, जो कि मैं शायद नेक्स्ट मंडे को लेकर आऊँ। दूसरे पार्ट में मैं इसलिए बताऊंगी क्योंकि अगर आपके दिमाग में भी इसके अलावा और कोई क्वेश्चंस आ रहे हों bra से रिलेटेड या आपके ब्रेस्ट से रिलेटेड, तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में आप मुझे पूछ सकते हो और आप मुझे ईमेल भी कर सकते हो अपनी क्वेरी। तो जो मैं नेक्स्ट मंडे की वीडियो बनाऊंगी उसमें उसका आपको रिप्लाई दे दूंगी। और नेक्स्ट मंडे का वीडियो मैं आपको अभी बता देती हूँ, यही होने वाला है कि रात को bra पहन के सोएँ या उतार के सोएँ, और अगर पहन भी रहे हैं तो किस तरह की bra आपको चूज़ करनी चाहिए जो कि आपके लिए कंफर्टेबल हो और जो आपकी नींद में आपको प्रॉब्लम ना करे। तो सब कुछ होने वाला है उस वीडियो में। इसके साथ साथ जैसा मैंने आपको कहा, आप मुझे अपनी क्वेरीज भी बता सकते हो कमेंट सेक्शन में। तो आज का वीडियो आपको पसंद आया हो, थोड़ा सा हेल्पफुल लगा हो, प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और जैसा मैंने आपको कहा सारी फीमेल्स के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा, बिकॉज़ ये गलतियाँ I think हम लड़कियाँ बहुत ज़्यादा करती हैं, स्पेशली गर्मियों के टाइम में या जब ये ह्यूमिडिटी का मौसम है तब बहुत करती हैं कि हम सोचते हैं कि अरे bra नहीं पहनते तो क्या हो गया, कोई नहीं है घर में नहीं पहनते क्या हो गया, अपने कमरे में है नहीं पहनते क्या हो गया, लेकिन ये आपकी हेल्थ को काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट डाल सकता है। तो प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिए फॉर द अवेयरनेस एंड बने रहिए हमारे साथ। हमारी वीडियो आती हैं Monday, Wednesday and Friday. Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा चैनल को अगर पहली बार है यहाँ पे, और बेल आइकन को प्रेस करोगे तो हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेंगे। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखो और अपनी क्वेरीज जो हैं ब्रेस्ट रिलेटेड या bra रिलेटेड वो भी ज़रूर मुझे कमेंट कीजिएगा। Bye bye, take care.